यदि मैं कोई फलदार वृक्ष लगा देता हूं उसमें फल नहीं आते। नाथ, मेरे कोई संतान नहीं। महात्मा ने कहा, कैसी बातें करते हो, अरे भजन करो, भजन करो, भजन करो। नहीं बाबा, मेरा नाम कैसे चलेगा? महात्मा ने कहा, देख बेटा, नाम किसी बेटा बेटी से नहीं चलता। यदि नाम चाहिए तो नाम नाम से होत है, सुन लीजे सब कोय, सबरी सुत जायो नहीं, शिष्य न मूड़ो को। नाम नाम ते होता है। नाम की तो सबको पड़ी है, क्योंकि कलयुग में नाम की महिमा है। कलयुग में नाम की महिमा है, इसलिए सबको नाम की पड़ी है। मेरे को भी, आपको भी, सबको सबको नाम की पड़ी है। सभी को लगता है नाम हो, नाम हो, नाम हो, परंतु नाम जिससे होगा वो काम करना पड़ेगा। हमारे नाम से नाम नहीं होगा। जब तक हम परमात्मा के नाम का आश्रय नहीं लेंगे तब तक नाम नहीं हो सकता। परमात्मा का नाम ऐसा है, उसका नाम लेते ही सारा संसार अपना हो जाता है, अपने आप परिचय हो जाता है, बताना नहीं पड़ता। ये भगवान की ही तो महिमा है जो यहां पर हम लोग बैठे हुए हैं। यदि आप और हम भगवान के नाम का आश्रय नहीं लिए होते तो कहीं ना कहीं किसी फैक्ट्री में, किसी दुकान में, पकवान में, मकान में बैठे होते। नाम चाहिए तो प्रभु का नाम लो, क्योंकि भगवान का नाम, रूप, लीला, धाम, ये चारों मुक्ति का मार्ग है। और हमारे जो चारों हैं, नाम, रूप, लीला, धाम, ये पतन पम बलिष्ठा कर्मणो गति। अरे पंडित जी, विवेकस्तु समासाध्य। तूने शास्त्र पढ़े हैं, पुराण पढ़े हैं, विवेक से सोचो, ये संसार की वासना का परित्याग कर दो, त्यज संसार वासना।
पर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि पुत्रेषणा हृदय में व्याप्त है। इतना समझाने के बाद भी समझ में जब कुछ नहीं आया, तब महात्मा को रोष आया। अति संघर्षण कर जो कोई तो अनल प्रकट चंदन ते होई। जब इतना कुछ उपदेश के बाद भी ये टस से मस नहीं हो रहा, तो महात्मा ने कहा, सुन पंडित, तू इस जन्म की पुत्र की बात करने यहां आया है। सप्त जन्मा अवधि तव पुत्रो नहीं बचा, नहीं बचा। आगे सात जन्म तक तेरे कोई संतान का योग नहीं है, जा भजन कर। महात्मा ने तो भगाने की कोशिश की कि जाए, संसारी है, क्योंकि महात्मा तो हमेशा जिंदा को जिंदा का शिकार करता है। सिंह साधु की एक गति, जीवित हो को खाए, भावहीन मर्तक दशा ताके निकट न जाए। जैसे सिंह किसी मरे हुए के शिकार को नहीं ग्रहण करता, ऐसे ही जीवन में साधु कभी भावहीन को हाथ नहीं देता। जो जिंदा है, जिनके हृदय में भक्ति है, उन्हीं को उपदेश करता है, उन्हीं को समझाता है, उन्हीं को सिखाता है। और महाराज इतने पर जब सात जन्म की बात सुनी तो आत्मदेव जी चरणों में गिर पड़े। जो बाबा मेरे आगे सात जन्म की बता सकता है, इसका मतलब ये सब कुछ कर सकते हैं, क्योंकि जो बात दवा से हो न सके वो बात दुआ से होती है। जब काबिल मुर्शिद मिलता है तब बात खुदा से होती है। रोग होगा तो दवा से मिट जाएगा, पर भोग होगा तो दवा से नहीं मिटेगा। जैसे रोग को मिटाने के लिए दवा चाहिए, तो भोग को मिटाने के लिए दुआ चाहिए। दुआ किसके पास में है? संत के पास दुआ है। संत के पास दुआ है। साधु यदि प्रसन्न होके देता है तो भी दुआ है, और यदि नाराज होके देता है तो भी दुआ है। साधु के पास श्राप नहीं है, दुआ है। मुनि श्राप जो दीना अति भल कीना, परम अनुग्रह मैं माना। मुनि श्राप
मुनि श्राप जो दीना अति भलीना, परम अनुग्रह मैं माना।
अति भल मुनि श्राप जो दीना अति भल कीना, परम अनुग्रह मैं माना।
मुनि श्राप जो दीना अति भल कीना, परम अनुग्रह मैं माना।
आ देख्यो भरी लोचन हरि भव मोचन, इहै लाभ शंकर जाना।
देखो भय लोचन
हरि भव मोचन इहै
मोचन, लाभ शंकर जाना।
मुनि श्राप जो दीना।
अति भल कीना, परम अनुग्रह मैं माना।
शास्त्र कहता है क्रोधोपि देवस वरेण्य तुल्यम, महापुरुषों का क्रोध भी वरदान है। ऐसी कैसे संतों की कथाएं भक्तमाल में भरी पड़ी हैं। कोई पास में जाता, कोई डंडा मार देता, और जिसको डंडा साधु ने मार दिया उसका जीवन कृतार्थ हो जाता है।
जय हो।
बड़ी विलक्षण महिमा संतों की। दो काम भगवान नहीं कर सकते, एक नाम की महिमा का गान और संत की महिमा का बखान, ये दो काम भगवान भी नहीं कर सकते। जैसे नाम की महिमा अनंत है, ऐसे संतों की महिमा अनंत है। पर संत महिमा का लाभ तो तभी मिलेगा जब हमारे जीवन में श्रद्धा होगी। संत दुआ देता है, परमात्मा दबा देता है। वैदो नारायणो हरि, परमात्मा दवा देता है। सदा दीनों की सुनने को श्री रघुवीर बैठे गए, दवा हर मर्ज के लाहक बने अपसीर बैठे। परमात्मा दवा देता है, साधु दुआ देता है, और संसारी सिर्फ दर्द देता है। संसार के पास में दुख है तो संसारी दुख देता है, दर्द देता है, चाहे कैसे भी दे, चाहे खुश होकर के दे, चाहे नाराज होकर के दे, जो भी देगा दर्द ही देगा, क्योंकि संसार में दुख के सिवा कुछ है ही नहीं। दुखालयम तो शाश्वतम।
पर साधु के पास दुआ होती है। चरणों में गिर पड़े, बाबा कृपा करो कृपा करो। संत को दया आ गई और साधु ने एक फल उठाया, फल उठा करके कहा जा पंडित खिला देना जा। ऐसा कैसे हो गया? जब सात जन्म तक आगे कोई संतान का योग नहीं है तो क्या विधाता के लेख को महात्मा मिटा देता है? जी हां, ऐसा ही है। यद्यपि जीव स्वतंत्र नहीं है, जीव परतंत्र है। और एक उदाहरण के लिए, एक गाय, किसान ने दस मीटर की रस्सी उस गाय के गले में बांध करके अपने खेत के मेड़ में ठोक दिया, खूंटा में गाड़ दिया। इधर उस किसान का खेत है, उधर पड़ोसी का खेत है, बीच में मेड़ है, और दस हाथ की रस्सी लगी है, वो उधर भी जा सकती है, इधर भी गाय जा सकती है, दस हाथ तक दायरा है। जैसे कर्म कॉमन है, कर्म प्रधान, कर्म खूंटा है, बंधा हुआ है जीव, पर कर्म के इधर सत्कर्म भी है और कर्म के इधर दुष्कर्म भी है। पड़ोसी का खेत दुष्कर्म है, स्वयं किसान का जो मालिक का खेत है वो सत्कर्म है। जो गाय मालिक के खेत की तरफ चरती रहती है तो कोई दिक्कत नहीं, मालिक प्रसन्न होता है, रोज बांध देता है। जो पड़ोसी के खेत की तरफ जाती है उसे डंडा भी मिलता है। परंतु एक गाय ऐसी है जो बांध तो दी गई, दस हाथ की रस्सी भी लगी हुई है, पर ना तो वो पड़ोसी के खेत की तरफ जाती और ना तो मालिक के खेत की तरफ जाती, सिर्फ उसी मेड़ के चारे में ही अपने आप को संतुष्ट मानती है। ना उसे स्वर्ग से मतलब है, ना उसे नरक से मतलब है, उसे तो सिर्फ कर्तव्य से मतलब है। जब वो किसान देखता है कि मेरी गाय इतनी समझदार है, कहीं नहीं जाती है, पाप पुण्य से इसको कोई मतलब नहीं, इसको सिर्फ मतलब मेरे से है। ध्यान से सुने, बड़ा अद्भुत उदाहरण है। तो वो किसान क्या करता है, अगले दिन उस रस्सी को उसके गले में लपेट देता है, छोड़ देता है। जो दस हाथ की रस्सी का दायरा था, आज उसे किसान ने मुक्त कर दिया। वो कहीं भी जाए, क्योंकि किसान को पता है कि ये खेतों में नहीं जाती, ये मेड़ में रहती है। ऐसे ही जो संत हैं, जिन्हें पाप से पुण्य से कोई लेना देना नहीं है, जिन्हें सिर्फ केवल परमात्मा से लेना देना है, तत्सुखे सुखित्वम, जो दिन रात भरत जी की तरह अर्थ न धर्म न काम रुचि, गति न चहो निर्वाण, जन्म जन्म रति राम जी पद यह वरदान ना। ये भाव से कहते कर्म के पुजारी कर्म चाहते हैं, हरम के पुजारी हरम चाहते हैं। जिसे हराम की खाने की आदत हो, जिसे कमा के खाने की आदत हो, ठीक है। कर्म के पुजारी कर्म चाहते हैं, हरम के पुजारी हरम चाहते हैं, न खुशी चाहते हैं न गम चाहते हैं, मालिक तू चाहता है वो हम चाहते हैं। राजी हैं हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। सारे जहां के मालिक तेरा ही आसरा है, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है।
सारे जहां के मालिक तेरा ही आसरा है, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है।
राजी
जहां के मालिक तेरा ही आसरा है, राजी है हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। जय हो, जय हो।
राजी हैं हम उसी में जिसमें तेरी रजा।
तब वो परमात्मा सारे बंधनों से, कर्म के बंधन से मुक्त कर देता है। तब वो साधु जो कह देता है उस परमात्मा को करना पड़ता है।
जय हो।
इसलिए भगवान को कहना पड़ता है हम भक्त पराधीन। तो सर्व स्वतंत्र परमात्मा है, वो कहता है मैं भी पराधीन हूं। किसके? बोले संतों के। साधूनाम हृदयम मह्यम। इसलिए महात्मा ने फल उठा के दे दिया, लेकर के गए, पत्नी को दिया, धुंधली थी। जैसे फल लिया, विचार करने लगी, देखो तो पंडित जी कितने सीधे साधे हैं, इनको किसी ने बेवकूफ बना दिया। कहीं फल खाने थे बेटा बेटी होए तो फल वाले की दुकान में तो भीड़ लग जाए, सारा संसार त्राही त्राही कर रहा है। पड़ोसी ने आके कहा तू नहीं जानती संतों की महिमा। एक दो कहानी सुना दी। उसे लगा कि यदि मैं खाऊंगी तो मेरा पेट बढ़ेगा, पेट बढ़ेगा तो भोजन कम होगा, घर में कहीं आग लग गई तो मैं भाग नहीं पाऊंगी। धुंधली है ना, अमंगल सोचती है। वेद कहता है भद्रं करणे भी श्रृणुयाम देवा भद्रं पश्येमा छबिर्जत्राः। वेद कहता है कल्याणकारी सुनो, कल्याणकारी देखो, कल्याणकारी सोचो, पर धुंधली है, अमंगल सोचती है। इतने पर बहन आ गई, बहन के साथ में उसने क्रय विक्रय कर लिया, क्योंकि संसार का नियम है जहां दांत है वहां चने नहीं है, जहां चने हैं वहां दांत नहीं है। उसके एक दर्जन बच्चे थे, पर उसके घर में संपत्ति नहीं थी। इसके यहां भंडार भरा था पर कोई बच्चा नहीं था। उसने क्रय विक्रय कर लिया और महाराज उसी क्रम में संत की परीक्षा करने के लिए, संत की परीक्षा करने के लिए उसने गाय को खिला दिया कि साधु कहीं झूठ तो नहीं बोलते। महाराज उसके बहन के लड़का हुआ, उसने चुपचाप ला करके दे दिया। और इतने दिन बाद, शास्त्र में तो यहां लिखा तीन महीने बाद गाय को भी पुत्र की प्राप्ति हुई। पूरा शरीर मनुष्य की तरह था, पर कान जो है गाय की तरह थे। उनका नाम गोकर्ण पड़ा। जो इनका नाम था बहन के बेटे का, आत्मदेव जी रख रहे थे। भारतीय संस्कृति के अनुसार पिता के नाम के दो अक्षर हों बड़े बेटे के नाम में, तो उन्होंने सोचा मेरा नाम आत्मदेव है, इसका नाम परमात्मदेव रख लेता हूं। पर धुंधली ने कहा नहीं, नाम मैं रखूंगी, मेरा बेटा है। आत्मदेव जी ने कहा तू ही रख ले। उसका नाम धुंधली था, उसने नाम रख लिया धुंधकारी। नाम का बड़ा प्रभाव होता है।
सूत जी कहते सौनक, जो संत का प्रसाद था, गोकर्णो पंडितो ज्ञानी धुंधकारी महाखला। धुंधकारी महान दुष्ट हुआ, गोकर्ण जी महान पंडित हुए और उसने अपना प्रारंभ कर दिया अध्याय। आत्मदेव जी परेशान हो गए। जो लोग पंडित जी की आरती करते थे, पूजा करते थे, सम्मान करते थे, दक्षिणा देते थे, वो लाठी डंडा लेकर के मारने के लिए, गाली देने के लिए दरवाजे पर रोज खड़े हो, ऐसे करके बैठ गए। तो गोकर्ण जी आए और गोकर्ण जी ने पिताजी को बड़ा अद्भुत ज्ञान दिया, बड़ी अद्भुत बात कही। पिताजी, जो संत की बात नहीं समझता उसे संतान समझा देती है। जो संत की बात नहीं समझता उसको संतान समझा देती है। अंतर इतना है कि साधु शास्त्र के द्वारा समझाता है और संतान शस्त्र के द्वारा समझाता है। समझना पड़ेगा, शास्त्र के द्वारा समझ जाओ वो विवेक है, पर संतान के द्वारा जब समझोगे तब तक तुम्हारा सब कुछ जा चुका होगा, फिर तुम्हारे हाथ में कुछ भी नहीं होगा, फिर हरी हरी नहीं होगा, फिर तो तुम्हारे जीवन में हाय हाय के सिवा कुछ भी नहीं रह जाएगा। समझना सबको पड़ेगा, पर चतुर वही है जो संत के द्वारा समझ जाता है। गोकर्ण जी बेटा हैं, आत्मदेव जी पिता हैं, पर यह भागवत धर्म बड़ा विलक्षण है। बेटा बाप को उपदेश दे रहा है, क्योंकि ये भगवत धर्म में नवयो नचलिंगम, इसमें आयु का, विद्या का, रूप का, गुण का किसी प्रकार से जो है संबंध नहीं है। इसमें तो सिर्फ यदि संबंध है तो भक्ति का संबंध है। व्याधस्याचरणम ध्रुवस्य च वयो विद्या गजेन्द्रस्य का का जातिर्विदुरस्य ऊहो पते उग्रस्य किम पौरुषम कुब्जाया कमनीय रूपमधिकम किं तत्सुदाम्नो धनम भक्त्या तुष्यति केवलम न च गुणै भक्ति प्रियो माधव। संबंध भक्ति का है। यदि छोटे बच्चे में भक्ति के संस्कार हैं तो पिता यदि बच्चे को प्रणाम करता है भक्ति के नाते तो उसकी गरिमा कम नहीं होगी। महिमा आयु की नहीं है, महिमा भक्ति की है। तुलसी भगत स्वपच भलो, वैराग संदीपिनी में गोस्वामी जी कह रहे हैं, तुलसी भगत स्वपच भलो जो भजे रैन दिन राम, अरे ऊंचो कुल के ही काम गो जहां न हरि को नाम। वही गुणज्ञ है, वही सयान है जो भगवान का सुमिरन करता है। जीव का स्वार्थ और परमार्थ दोनों भगवान के चरणों की प्रीति है। लक्ष्मण गीता में, रामचरितमानस में लखनलाल जी कह रहे हैं निषाद राजगुह को, सखा धर्म सखा परम परमारथ एहु, सखा परम पर
परमारथी हूँ।
सखा परम पर मारथ एहु,
सखा परम पर मारती हूँ।
मन क्रम बचन राम पद नेहु,
मन कम बजने राम पर हूँ।
ओ मन क्रम बचन राम पद नेहु।
मन कम बजने राम पर हूँ।
ये तो परमार्थ की बात है। जीव का स्वार्थ क्या है? स्वार्थ साच जीव का गेहा,
स्वार्थ साच जीव करे
स्वार्थ साच जीव का गेहा,
स्वार्थ साच जीव करे
मन क्रम बचन राम पद नेहा,
मन क्रम बजने राम पदने
मन क्रम बचन राम पद नेहा।
मन क्रम बजने राम पदने
स्वार्थ भी और परमार्थ भी दोनों भगवान के चरणों की प्रीति है। इसके अलावा संसार में कुछ भी नहीं है। और महाराज गोकर्ण जी ने बड़ा अद्भुत उपदेश दिया। संक्षेप में आगे की ओर बढ़े क्योंकि आज दूसरा दिन है, अभी मई मामी बैठे हैं हम लोग। पिताजी, इस दुख का निवारण जो है उसकी दो औषधि है। एक औषधि का नाम है अहमता और एक का नाम है ममता। ये दो गोली, ये दो गोली है, अहमता और ममता, बाकी कुछ भी नहीं करना। अहमता कौन सी? मैं। देहे सीमांस रुधिरम भ्रमतिम त्यजत्वम। पिताजी, जो ये हाड़ मांस का पुतला है, जिसके लिए मैं मैं मैंने ये किया, मैं ये करूंगा, मैं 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 को छोड़ दो। इसमें गंदगी के सिवा कुछ भी नहीं है। ये मलमूत्र का भांड है। जाया सुता दिसु सदा ममता विमुंच। ये मेरी पत्नी है, मेरा बेटा है, मेरी बेटी है, मेरा भाई है, मेरा ये है, मेरा वो है। शरीर के प्रति जो अहमता है और शरीरधारियों के प्रति जो ममता है, इसको छोड़ दो, आप मुक्त हो जाओगे। ये जीवात्मा और परमात्मा के बीच का जो ये जो भेद है, ये दो अंगुल की दूरी है, अहमता और ममता। पर इतना कठिन है महाराज, क्योंकि जब सृष्टि का सृजन हुआ तो दस प्रकार की सृष्टि के क्रम में ये अहंकार, तन्मात्राएं, पंचपर्वा, महतत्व, तो अहंकार मटेरियल में मिला हुआ है।